Hello friends, welcome to your favourite channel tech YouTuber. जो भी ये वीडियो देख रहा है, सबसे पहले हम उसको कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलना चाहेंगे कि उसको यूपी गवर्नमेंट की तरफ से smartphone या टैबलेट प्रोवाइड हो चुका है। लेकिन जब आपने अपने फ़ोन का स्विच ऑन किया होगा तो आपको कुछ इस तरह का wallpaper देखने को मिल रहा होगा जिस पे सीएम योगी और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का थीम आ रहा है। लेकिन अब आपको इसको थीम को चेंज करना है wallpaper को, तो आप कैसे करोगे? तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आपने इस wallpaper को देख के आपके माइंड में कुछ कुछ भी ऐसा चल रहा हो कि अगर हम इस फ़ोन को फॉर्मेट कर देंगे तो ये सही हो जाएगा, या फिर इस इसको wallpaper को चेंज करने के लिए wallpaper को चेंज करने के लिए कोई ऐसी ट्रिक यूज़ करे जिससे wallpaper चेंज हो जाए, तो प्लीज़ ऐसा कुछ मत कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप इस फ़ोन को फॉर्मेट कर देंगे तो ये फ़ोन एक डिब्बा हो जाएगा, इसके अलावा इसकी कोई भी वैल्यू नहीं है। अगर आप इस फ़ोन को फॉर्मेट करते हैं तो फॉर्मेट करने के जस्ट बाद आपसे एक पासवर्ड मांगा जाएगा जो कि यूनिक कोड होता है, और यूनिक कोड आपको पता नहीं है, सिर्फ या फिर यूपी गवर्नमेंट को पता है या फिर सैमसंग की सर्विस सेंटर को पता है, जो कि सीक्रेट है। तो ना ही अगर आप सर्विस सेंटर के पास जाएंगे तो भी वो आपको वो यूनिक कोड नहीं देंगे जो कि उस फ़ोन का यूनिक कोड है। तो इसके अलावा आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं होगा, ये फ़ोन वेस्ट है, इसका कोई यूज़ नहीं है। अदरवाइज़ आप लोग ऐसा कुछ भी मत करें जिससे कि ये फ़ोन डिब्बा हो जाए। लेकिन फ्रेंड्स, आपके लिए ये गुड न्यूज़ आ गई है कि जैसे ही इसमें अपडेट वर्जन आएगा देन आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, इनेबल हो जाएगा कि आप इसकी थीम को चेंज कर सकते हैं और आप जो भी wallpaper लगाना चाहे वो इस पे सेट कर सकते हैं। तो टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, जैसे ही अपडेट आता है वैसे ही ये पॉलिसी चेंज हो जाएगी। So friends, finally video complete हो गई है। इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए keep watching, keep supporting. Thank you.